अच्छा जी। और बच्चों अगर आर ग्रुप के अल्क, ये जो आपके पास ये कार्बोनाइल कंपाउंड है, एक तरफ आर और एक तरफ एच हो, ठीक है, एक तरफ अल्काइल हो C H three C O H, तो ये क्या होगा, कौन सा ग्रुप है?
Aldehyde.
एल्डिहाइड।
Aldehyde.
ये होता है बेटा एल्डिहाइड। आप मुझे बता सकते हैं इसका नाम क्या है? ये ग्रुप तो जनरल ग्रुप तो एल्डिहाइड का है, लेकिन इसका नाम पता है किसी को?
एसिटल्डिहाइड।
Acetaldehyde.
एसिटल्डिहाइड, वेरी गुड। क्या होगा? एसिटल्डिहाइड। अच्छा मुझे बताएं बच्चों, अगर कार्बोनाइल
Acetaldehyde.
एथेनॉल भी होता है मैम।
कंपाउंड के दोनों तरफ आर, अ, दोनों तरफ एच आ जाए फिर क्या नाम होता है?
Formaldehyde.
Aldehyde.
फॉर्मेल्डिहाइड, वेरी गुड। क्या होगा? फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है, अगर दोनों तरफ।
Formaldehyde.
अच्छा इसी तरीके से ना आप लोगों ने स्पेसिफिक के करने होते हैं जो कि आप, अ, जो, अ, क्वेश्चन में पूछे जाते हैं मोस्टली। क्लियर? अच्छा ये रिमूव कर दूं, रेज कर दूं?
Yes ma'am. Yes ma'am.
मैम कर दो।
Just give me a one second. अच्छा आप लोगों ने लास्ट टाइम का जो पढ़ा था वो कुछ, अ, उसकी प्रैक्टिस की किसी बच्चे ने बनाने की? ऑब्वियसली आप लोगों ने चीजें पहले भी पढ़ी हैं, आप सबको हाइब्रिडाइजेशन आती है बच्चे से? हाइब्रिडाइजेशन आती है बच-,
Ma'am आती है।
सब बच्चों को?
मैम।
Yes ma'am. Yes ma'am.
मैं टेस्ट ले लूं एक छोटा सा,
Yes ma'am.
जिसमें ईमानदारी आप लोगों का खुद का तकाजा होगा कि आप ईमानदारी से करेंगे।
ले ले। मैम एक्चुअली हमने ये पढ़ा तो नहीं है क्योंकि ये हमारा सेकंड लेक्चर है, तो लेकिन फिर भी हमें आता है तो हम कोशिश करेंगे कि दे दें।
एक मिनट, एक मिनट, आपने क्यों नहीं पढ़ा था मोहतरमा? सेकंड लेक्चर है आपका, कौन है आप?
मैम मैंने ज्वाइन ही, मैंने ज्वाइन ही पिछले वीक किया।
तुम मेरे बच्चे, तो हमने लास्ट टाइम ही तो पढ़ाया है, मैंने लास्ट टाइम ही तो पढ़ाया है वो।
नो मैम, लास्ट टाइम सिर्फ बायो का पढ़ा था, कि क्लास नहीं हुई थी।
केमिस्ट्री के हमने MC, ओ ओके ओके ओके, केमिस्ट्री के हमने एमसीक्यूज किए थे।
Yes
ओके ठीक है,
किए थे।
चलें जी, ठीक हो गया, ठीक हो गया। और जिन बच्चों ने पढ़ा था वो कहाँ है? सुमन बुकमुन।
लेकिन मैम आप ले लें टेस्ट, हम दे देंगे।
जी जी जरूर जरूर, कल लूंगी, कल इंशाल्लाह संडे है, संडे को आपका टेस्ट लूंगी। अच्छा आप लोगों ने ना बच्चों इसमें से देखें ये क्या है आपके पास, अल्केन्स हैं, ठीक है। ये क्या है, डबल बॉन्ड आ जाए तो क्या होगा, अल्कीन्स, ट्रिपल आ जाए तो क्या होगा, अल्काइंस, ठीक है।
Alkyne.
ओ एच आ गया तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये अल्कोहल्स भी कहलाते हैं। और अगर एन एच टू आ गया तो ये क्या होगा, अमाइन, ठीक है, क्या होगा, अमाइन।
अमीनो।
अगर आ गया सी डबल बॉन्ड एन तो ये होगा इमीन, ठीक है। और अगर बेटा ये आ जाए, ये तो आपने ला-, ये आप लोगों ने मैट्रिक में ये सारी चीजें पढ़ी हुई हैं। R O R, R O R क्या है, ईथर लिंकेज, ठीक है।
इधर है। इधर।
फॉर्माइल ग्रुप, ये फॉर्मेल्डिहाइड का जो भी हमने डिस्कस किया था, कार्बोनाइल अभी हमने डिस्कस किया है, ऐसे ही है। अच्छा इससे नीचे जाते हैं हम नेक्स्ट। अच्छा मेन पर्पस हमारा लॉन्ग क्वेश्चंस था, और जिसको ये चीजें जो आप लोगों ने इसमें से तीन से चार एग्जांपल देनी है, बोल्ड सा करके आप लोगों ने मार्कर से लिखना है ताकि एग्जामिनर को पता चले कि हाँ भाई वाकई बच्चे को आता है। अच्छा ये चीजें मैंने सारी करवा दी थी, ऐसे ही है। अब हमने पढ़ना था आज isomerism. Isomerism क्या होता है कि isomerism होता है बच्चों कि सेम क्या हो, molecular formula but different
Molecular formula.
But different molecular
structural formula. ठीक है, जिसका Same
Structural formula.
formula.
Molecular formula होगा और डिफरेंट क्या होगा, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होगा। That is That is
Structural formula.
और physical
called
Isomer.
Properties भी डिफरेंट हो।
physical properties भी। अब मैं आपको बताती हूँ, इधर ही बताती हूँ मैं आपको। isomerism की ना, isomerism के हम कहते हैं सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, ठीक है, सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, molecular formula but different structure formula, ठीक है, या प्रॉपर्टीज भी उनकी क्या होंगी, डिफरेंट होंगी। अब ना बच्चों इसकी दो टाइप्स होती हैं, isomerism have the two types. The first one is, बताए जल्दी से, स्ट्रक्चरल isomerism, ठीक है। सेकंड क्या होता है, ज्योमेट्रिकल isomerism,
ज्योमेट्रिक
Stereo isomer.
ठीक है, ज्योमेट्रिकल isomerism, इनको स्टीरियो भी हम कहते हैं।
या stereo.
अच्छा, और इसका एक और नाम भी होता है सिस ट्रांस isomerism. अब आप लोगों ने नोट कर लेना है, जो स्ट्रक्चरल isomerism है ये मैक्सिमम पूछा जाता है बच्चों शॉर्ट क्वेश्चंस में, और जो सिस ट्रांस isomerism है ये लॉन्ग क्वेश्चंस में भी आता है। क्लियर?
Yes.
Yes, ma'am.
ये जो आपके पास है स्ट्रक्चरल isomerism, ये शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है मोस्टली, और जबकि जो दूसरा है वो आपके पास लॉन्ग क्वेश्चन में भी पूछा जाता है। अच्छा, एक सेकेंड प्लीज। अब इसकी देखें, हम सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रक्चरल isomerism की। तो बच्चों स्ट्रक्चरल isomerism में हमारे पास डिफरेंट टाइप्स आती हैं, ठीक है। स्ट्रक्चरल isomerism ये होता है कि किसी भी फॉर्मूला का, मेरी आवाज आ रही है ना clear?
Yes ma'am.
okay.
Yes ma'am आ रही है।
अच्छा बच्चों, स्ट्रक्चरल isomerism होता है कि किसी भी एटम का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम हो, ठीक है, लेकिन उसका जो स्ट्रक्चर है वो क्या हो, डिफरेंट हो, ठीक है, उसको हम कहेंगे,
डिफरेंट हो।
Different हो।
हाँ जी। और ये जो होती है ना, इसमें एक बात होती है कि डिफरेंट अरेंजमेंट होती है एटम्स की किसी भी मॉलिक्यूल में। वही बात हुई स्ट्रक्चर का डिफरेंट होना या डिफरेंट अरेंजमेंट का होना, किसकी, एटम्स की।
मैम एटम की
और किसमें बच्चों, किसमें बात कर रहे हैं हम, किसी भी मॉलिक्यूल।
विद इन मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल।
अच्छा, अब बेटा इसकी ना बहुत सारी टाइप्स है जो कि वो अक्सर शॉर्ट क्वेश्चन में पूछता है। पहली टाइप क्या है? पहली टाइप हमारे पास आती है चेन isomerism, ठीक है, नाम से शो हो रहा है कि सेम, जिसमें सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो लेकिन जो चेन है वो डिफरेंट हो। अब मुझे एक बात बताएं, आप लोगों ने ना इसमें पढ़ा होगा, आप लोगों ने ये मैट्रिक से चीजें पढ़ते आ रहे हैं कि जो चेन होती है सेम कार्बन एटम्स होते हैं उसमें लेकिन डिफरेंट चेन्स होती हैं, वो कैसे? देखिए मेरी बात सुने, let's suppose बच्चों आपके पास है सी फोर एच टेन, ये क्या होता है,
Butane.
Butane, ठीक है।
Butane.
अब ब्यूटेन के स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करने हैं। ये क्वेश्चन भी आता है, ये एक्सरसाइज का क्वेश्चन भी अभी हम एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे तब हम करेंगे इसको। और ये लॉन्ग, ये पास पेपर में आया भी हुआ है कि वो सी सिक्स का होता है, ठीक है, सी सिक्स एच फोर्टीन का। अब देखें आपके पास है let's suppose बच्चों ब्यूटेन, आपने चार कार्बन एटम ड्रॉ करने, एक, एक सेकेंड बच्चों, एक सेकेंड, let me, एक दो तीन चार, ऐसे ही है। आपने, आपने सिर्फ कार्बन काउंट करने होते हैं, हाइड्रोजन कैसे आते हैं? हर कार्बन की वैलेंसी फोर कर दो। इसकी अगर बात करते हैं वन टू थ्री फोर, इसकी बात करें तो one two three four, one two three four. जब भी कोई स्ट्रेट चेन में हो तो हम उसको क्या कहते हैं? एन। अगर चार कार्बन एटम है तो ये क्या हो गया? ब्यूटेन। और ये क्या
N butane.
Butane.
होगा?
N butane.
normal Butane. क्या होगा? Normal butane. और बच्चों अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं इसी को, इसी चेन को हम और किस तरह से लिख सकते हैं?
Normal butane.
इसको हम लिख सकते हैं ए कार्बन यहाँ पे, एक यहाँ पे आ जाएगा, वन टू थ्री, और एक जो कार्बन है हम उसको ब्रांच फॉर्म में अगर शो कर दें और इसकी क्या बना दें, हर कार्बन की वैलेंसी को चार कर दें, ठीक है, फोर बॉन्ड्स उसके कंप्लीट कर दें विद हाइड्रोजन एटम्स।
Iso
ऑब्वियसली हम हाइड्रोकार्बन्स की बात कर रहे हैं तो क्या अटैच होगा? हाइड्रोजन, ठीक है।
hydro
अच्छा ये देखें अब हो गया। अब इसके हाइड्रोजन काउंट कर लें, सेम होगा four C four H ten, ठीक है। अब इसको क्या कहेंगे, कोई बच्चा बता सकता है अगर एक ब्रांच आ जाए?
isobutane.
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 Isobutane, very good. और बच्चों अगर किसी भी स्ट्रेट चेन में दो ब्रांचेस आ जाएं तो ये वाला स्ट्रक्चर क्या कहलाता है?
Isobutane.
Neobutane मतलब नहीं
नियो, Neo होता है
Neopentane.
Neopentane.
Structure, लेकिन ब्यूटेन में कभी नियो नहीं बनता, पेंटेन में बनता है, ठीक है। सी फाइव H twelve, ठीक है।
Pentane.
जैसे तीन कार्बन इसमें ऐसे आ जाते हैं स्ट्रेट चेन में, एक ब्रांच अबव एक ब्रांच बिलो, ठीक है। और आप इसकी क्या कर देंगे, इसकी वैलेंसी को सेटिस्फाई कर देंगे, then that is called neo pentane. Clear है यहाँ तक? किसी का कोई सवाल,
Yes ma'am.
किसी का कोई क्वेश्चन?
No, ma'am.
No ma'am.
ठीक हो गया जी। अच्छा नेक्स्ट हम मूव करते हैं, इसकी एग्जांपल भी आप लोग देखेंगे कि इसी तरीके से, एक मिनट बच्चों, अच्छा इसकी एग्जांपल देखें आप कि चेन isomerism में सेम एन पेंटेन, वही चीजें, आइसोपेंटेन, ठीक है, और नियोपेंटेन, ठीक है। अब नेक्स्ट देखें बच्चों position isomerism. This type of isomerism arise due to the different position. Position नाम नाम ही शो हो रहा है कि किसी भी किसी भी ग्रुप में जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम हो, बट क्या होगा उसका डिफरेंट, क्या होगा, स्ट्रक्चर होगा, पोजीशन होगी। किसकी पोजीशन? कोई भी फंक्शनल ग्रुप जो उसके साथ अटैच है।
Functional group.
बेटा देखें अगर तो पोजीशन अटैच है ना क्लोरीन की, ये कार्बन नंबर वन पे, अब कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं, मिस हम कार्बन नंबर वन इसको क्यों नहीं कह रहे, ठीक है, क्यों नहीं कह रहे भला बताएं मुझे।
क्योंकि फंक्शनल ग्रुप के साथ
Group
एक बच्चा बोलेगा तो मुझे समझ आएगी।
वाले कार्बन से स्टार्ट होती है।
क्या कह रही हैं आप?
फंक्शनल ग्रुप के साथ
मैम क्योंकि ग्रुप के साथ
फंक्शनल ग्रुप के साथ जो कार्बन है उसको नंबर वन कंसीडर करते हैं।
नंबर वन, ये रूल है नोमेनक्लेचर का कि जिस तरफ से फंक्शनल ग्रुप के करीब होगा, नियरर होगा जिस कॉर्नर से, उसको हम क्या कहेंगे?
कार्बन एटम कहते हैं।
वन। तो ये क्या बन गया? वन क्लोरो प्रोपेन।
पर
और ये हमेशा बेटा नोमेनक्लेचर का रूल होता है। मैं आपको इंशाल्लाह चैप्टर नंबर एट में, वेरी नेक्स्ट चैप्टर में हम इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे बहुत सारे की, कि आपको क्लास में ही आपको कोई भी फॉर्मूला मैं दूंगी तो आप लोग करके दिखाएंगे मुझे। उसमें क्या होगा कि हमने, हमने प्रैक्टिस करनी है रूल्स के साथ, ठीक है। उसमें ये रूल होता है कि जिस तरफ से, जिस कॉर्नर से, जिस टर्मिनल कार्बन एटम से क्लोरीन अटैच है, कोई भी फंक्शनल ग्रुप अटैच है, उसको हम वन कंसिडर करते हैं। पहले हमेशा हम उसकी सब्स्टिट्यूएंट की पोजीशन को लिखते हैं, फिर सब्स्टिट्यूएंट का नाम, और फिर क्या लिखते हैं? पेरेंट नेम लिखते हैं। ऐसे ही है। इसी तरीके से बच्चों यहाँ पे देखें Carbon number one two and three, तो ये क्या बन गया?
yes.
टू क्लोरो, यानी कि दूसरे कार्बन पे क्लोरीन है, और ये ओवरऑल कितने कार्बन एटम्स हैं? तीन। तो हमने क्या कह दिया? प्रोपेन, ठीक है।
तीन propane
तो किस चीज का difference आ रहा है इस सारे में? किस चीज का डिफरेंस आ रहा है इस सारे में? भाई डिफरेंस आ रहा है just position of, position of
position
Functional group.
functional group.
functional group functional group.
Functional group
Clear यहाँ तक सबको? किसी का कोई सवाल? कोई ऐसा बच्चा जिसको बिल्कुल समझ ना आ रही हो?
Yes ma'am. No.
है कोई ऐसा?
No ma'am आ रही है हमें।
अच्छा, फंक्शनल ग्रुप isomerism. अच्छा, ये बहुत Important short question है, ये बहुत अक्सर पूछा जाता है।
No ma'am.
फंक्शनल ग्रुप isomerism कौन सा होता है बेटा? फंक्शनल ग्रुप वो होता है जिसमें सेम molecular formula लेकिन डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप बन जाए।
same molecular formula.
जैसे बेटा देखिए C two H six O, C two H six O. अब आप इसको दो तरह से लिख सकते हैं। आप इसको C H three C H two, ये बन गया इथाइल, और ओ एच लगा के क्या बन गया? एथेनॉल या इथाइल अल्कोहल, ठीक है। नॉर्मली जिस अल्कोहल की बात की जा रही होती है वो हमेशा क्या होता है? एथेनॉल होता है, ठीक है। जिसको, अ, ड्रिंकिंग पर्पसेस के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है वो अल्कोहल एथेनॉल होता है। पता है ना आपको इस चीज का? जबकि मेथानॉल अगर उसमें ऐड कर दें, जो आपके लेबोरेटरी वगैरह में लैब में रखा होता है एथेनॉल, वो एथेनॉल प्योर नहीं होता।
Yes ma'am.
उसमें क्या होता है? एसीटोन भी शामिल होता है और उसमें क्या होता है? मेथानॉल भी होता है, ठीक है। आपको पता है जब एथेनॉल बना, बनना स्टार्ट हुई तो लोगों ने जब इसको, अ, मतलब देखा कि इसका टेस्ट बड़ा अच्छा है, इससे तो बड़ी रिलैक्सेशन और ये वो, तो ना लोगों ने ना, अ, क्या हुआ कि जब इसकी, अ, जो क्वांटिटी कम हो गई, जब इसको उनका, मतलब इसकी कमी आने लग गई, ठीक है, खरीदार बढ़ गए और बेचने वाले कम हो गए, तो उन्होंने ना मेथानॉल शामिल करना शुरू कर दिया। जब मेथानॉल शामिल किया तो उससे क्या हुआ कि वो बहुत ज्यादा पॉइजनस होता है, ठीक है। उससे फिर क्या हुआ कि इंसान जो है वो बहुत उसे बीमारियां फैलने लगी, इवन के डेथ भी अकर हो गई थी। तो इसलिए जो मेथानॉल है उसको कभी भी इस्तेमाल नहीं करते। कौन सा होता है यूज? एथेनॉल। नॉर्मली जब भी अल्कोहल की बात हो ना तो वो एथेनॉल होता है। और देखिए बच्चों दूसरी तरफ हम इससे क्या बना सकते हैं? ईथर लिंकेज। ईथर लिंकेज क्या होता है? आर ओ आर, आर क्या कोई भी अल्काइल ग्रुप है, ठीक है, ओ आर, ठीक है। ये क्या बन गया? डाई मिथाइल, डाई मतलब टू, मिथाइल मतलब सी एच थ्री ग्रुप, और ये फंक्शनल ग्रुप कौन सा है?
ईथर। फंक्शनल ग्रुप कौन सा है? ईथर हो गया। तो क्या बन गया? डाई मिथाइल ईथर, ठीक है।
ईथर
तो ये पोजीशन का जिसमें फंक्शनल ग्रुप का जिसमें, सॉरी फंक्शनल ग्रुप का जिसमें आ रहा हो ना, फंक्शनल ग्रुप का जिसमें चेंज आ रहा हो, that is called functional group isomerism.
ईथर।
और ये बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, बारहा पूछा जाता है। क्लियर? अच्छा बच्चों नेक्स्ट चलते हैं हम, एक सेकेंड,
Metamerism.
Metamerism. Metamerism, Meta mean क्या होता है? मिडल पॉइंट। मेटा का मतलब क्या होता है? मिडल, ठीक है। मेटामेरिज्म जिसमें सेम तो कार्बन एटम हो, कार्बन हाइड्रोजन यानी कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो, बट जो नंबर ऑफ कार्बन एटम्स हैं ऑन आइदर साइड, ठीक है, ऑफ द फंक्शनल ग्रुप, वो क्या होंगे? डिफरेंट होंगे। Let's suppose बच्चों देखिए, है ये भी ईथर, ठीक है, है ये भी ईथर, ये भी आर ओ आर है, लेकिन ये भी आर ओ आर है, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप सेम है, लेकिन, लेकिन डिफरेंस किस चीज का है? Number of carbon atoms on either side of the functional group. ये यहाँ पे लिखा भी होता है, unequal distribution of the carbon atom on either side of the functional group, ठीक है। जैसे देखिए एक तरफ तो ऑक्सीजन के इथाइल ग्रुप आ गया, इस तरफ भी इथाइल ग्रुप आ गया, तो ये क्या हुआ? डाइथाइल ईथर। एक तरफ मिथाइल आ गया, एक तरफ क्या आ गया? प्रोपाइल, तीन कार्बन एटम्स का आ गया, तो ये क्या बन गया? Methyl and propyl ether. Clear? तो इसको हम कहते हैं मेटामेरिज्म, जिससे मिड पोजीशन जो है, मिडल पोजीशन जो है उसकी वो क्या हो जाए? डिफरेंट बन जाए, लेकिन मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो जाए? सेम हो जाए, इनके कार्बन नंबर की तादाद भी सेम रहे, ठीक है, हाइड्रोजन की भी उसकी भी सेम रहे, और उससे क्या होगा कि जो बाकी आपके जो ऑक्सीजन है सारे कम नंबर ऑफ मतलब एटम्स हैं वो सेम रहे, लेकिन क्या होगा जो आपके पास फंक्शनल ग्रुप है वो चेंज हो जाएगा, sorry either side unequal distribution हो जाएगी। ऐसे ही di methyl ethyl ketone, di ethyl, इनके दो इथाइल ग्रुप है और क्या है ये आर ओ आर, इसलिए हम इसको क्या कह रहे हैं? कीटोन। एक तरफ मिथाइल है, एक तरफ प्रोपाइल है, तो ये क्या बन गया? Methyl and propyl ketone. Clear? Tautomerism बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन बच्चों।
मैम
जी बेटा,
मैम जी अगर हम एन प्रोपाइल ना लिखें फिर सिर्फ प्रोपाइल लिखते हैं।
जी जी ना लिखें कोई मसला नहीं, ये नॉर्मल के लिए शो हो रहा है, स्ट्रेट चेन है ना, ये दो से ज्यादा जब चेन हो ना तो उस इसलिए करते हैं।
जी मैम।
अच्छा कौन से पा-, ये कोई किन पार्टिसिपेंट्स ने हैंड रेज किया, कुछ पूछना चाह रही हैं आप शिजा गुलजन्नत?
मैम मैं ही पूछ रही थी। मैम मैं ही हूँ।
ओके हाँ जी हाँ जी पूछ लिया करें, मैं पार्टिसिपेंट।
मैम ये
जी बेटा
मैम ये जो कंपाउंड्स हैं ये होमोलोगस सीरीज से बिलोंग करते हैं ना?
कौन सा बेटा?
मैम ये जो मेटामेरिज्म वाले हैं।
बेटा होमोलोगस सीरीज में क्या मतलब होता है? होमोलोगस सीरीज होता है जिसमें अल्केन्स, अल्कीन्स एंड अल्काइन्स आते हैं, उसी में आप लोग अब फंक्शनल ग्रुप इनका डिफरेंट होता है। होमोलोगस सीरीज में सारे आ जाते हैं तकरीबन। पता है होमोलोगस सीरीज क्या होती है?
पता है होमोलोगस?
मैम एक्चुअली ना यहाँ पे स्टेटमेंट लिखी हुई थी इसलिए मैंने आपसे पूछ लिया। यहाँ पे लिखा हुआ है such compounds belong to the same homologous series class of class of compound.
हाँ जी, अब मैं आपको इसीलिए कह रही हूँ होमोलोगस सीरीज होता क्या है। होमोलोगस सीरीज क्या होता है? जो एक जैसी प्रॉपर्टीज रखते हो, ठीक है। जैसे Alkanes के सारे पैराफिन्स हैं, पता है ना हमें, Alkanes के सारे ओलिफिन्स हैं, पता है हमें, ठीक है।
Yes ma'am, yes ma'am. Yes ma'am.
तो इसको हम क्या कहते हैं कि जो सारे एक जैसी प्रॉपर्टीज है, एक फैमिली से बिलोंग करते हैं, that is called the homologous series, ठीक है।
Yes ma'am.
अच्छा, टॉटोमेरिज्म, टॉटोमेरिज्म क्या होता है कि शिफ्टिंग ऑफ प्रोटॉन की वजह से जो हमारे पास आता है ना स्ट्रक्चर, उसको कहते हैं टॉटोमेरिज्म। जैसे देखें ये क्या आपके पास अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर है, ऐसे ही है, पता है ना अमाइनो एसिड का।
Yes ma'am.
Carboxylic, carboxylic group जो है वो एसिडिक इन नेचर है, ये हाइड्रोजन आयन देता है, जबकि अमाइड ग्रुप जो अमोनिया है यहाँ पे आपके पास, ये बेसिक है, इसलिए ये क्या कहते हैं, हाइड्रोजन आयन को एक्सेप्ट करता है, ठीक है।
यस।
इस जो दे रहा है उसके ऊपर आ जाएगा चार्ज नेगेटिव। बेसिकली होता क्या है, और जो एक्सेप्ट कर रहा है उसके ऊपर क्या आ जाएगा, positive charge. Excess of hydrogen ion को शो कर रहा है क्योंकि नंबर ऑफ बॉन्ड्स इसके इंक्रीज हो गए, ठीक है।
पॉजिटिव।
इस पर बॉन्ड शिफ्ट होता है ऑन the atom, तो इसको वैसे बेसिकली आप शो किस, किस तरह से करते हैं, जब दो ऑक्सीजन इकट्ठे आ जाए ना, एक आ जाएगा डबल और एक आ जाएगा सिंगल, ऐसे, ठीक है। जब इनका जो बॉन्ड है ना, ये बॉन्ड शिफ्ट होगा इसके ऊपर, ये अलग होगा, सेपरेट हो जाएगा। ये अमाइड के लोन पेयर अटैक करता है हाइड्रोजन पे, अमाइड का लोन पेयर नाइट्रोजन पे लोन पेयर होता है ना, वो अटैक करेगा हाइड्रोजन पे, बॉन्ड शिफ्ट हो जाता है ऑन the oxygen atom. और आपको पता है जब bond shift on the oxygen on the atom तो चार्ज क्या आता है, नेगेटिव। जब बॉन्ड शिफ्ट हो बिटवीन the atoms, ठीक है, तो चार्ज आता है पॉजिटिव, ठीक है। और अगर आ जाए ऑन the atom तो चार्ज आता है नेगेटिव। याद रहेगी ये बात।
Yes ma'am.
Yes ma'am.
इसको कहते हैं बेटा Zwitter ion. इसको दूसरा नाम क्या देते हैं, ज्विटर आयन, ठीक है, जिसमें दो तरह के सेम टाइम, सेम टाइम में दो तरह के आयंस मौजूद हैं, उसको कहते हैं ज्विटर आयन। और ये होती है टॉटोमेरिज्म का फिनोमिना, ठीक है। ये हो गया हमारे पास ज्योमेट्रिकल isomerism. जबकि अगर हम बात करें सिस ट्रांस, हाँ जी,
Ma'am ये
मैम ये सी O H C O H group जो है वो तो अपना हाइड्रोजन आयन दे रहा है, तो इसमें नेगेटिव चार्ज आएगा पॉजिटिव?
नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे वो कॉन्सेप्ट नहीं है कि जो आप कह रही हैं loss of atom, loss of electron, वो सिंगल एटम की बात होती है, ठीक है, सिंगल एटम की बात होती है। जैसे हम बात करते हैं सोडियम है, सोडियम के आखिरी शेल में, वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये देने का रुझान रखता है, ठीक है, ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, मेटल्स है ना, अल्कली मेटल है, तो ये इलेक्ट्रॉन देने का रुझान रखेगा, सोडियम प्लस वन, आप ये चीज कह रही हैं, is it? जबकि मैं आपको ये बता रही हूँ कि इस फॉर्म में इस तरीके से है, ये देखिए कार्बन से अटैच है कार्बोक्सिलिक ग्रुप और ये आपके पास कार्बोक्सिलिक इस तरह से है, ओ और फिर क्या होगा एच, ऐसे ही है। यहाँ पे आपके पास इसके ऊपर है लोन पेयर, ये बेटा लोन पेयर अटैक करते हैं किस पे, हाइड्रोजन एटम पे, जो इन दोनों के दरमियान बॉन्ड है ना वो शिफ्ट हो जाता है ऑन the oxygen atom. समझ आई?
यस मैम
तो जब ये बॉन्ड शिफ्ट होता है ऑन the oxygen atom तो इस पे चार्ज क्या आ जाता है बेटा? नेगेटिव ठीक है?
नेगेटिव
क्योंकि ये इसको अट्रैक्ट कर रहा होता है। आप लोगों ने अगर अभी पढ़ा हो रिसेंट वो अगर आप लोगों ने एल्डोल और कैनिजारो पढ़ा हो, उसके मैकेनिज्म में भी ये चीज वाजिया है, ठीक है? उसके मैकेनिज्म में भी ये चीज आप देखती हैं कि हाइड्रो जब वाटर को रिमूव करते हैं तो वो क्या बन जाता है, पहले हाइड्रोजन आयन को एक एक्सेप्ट करके ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आ जाता है, तीन जब उसके बॉन्ड बन जाते हैं ऑक्सीजन के एट अ टाइम, तो वो क्या हो जाता है, रिमूव हो जाएगा।
Yes ma'am.
ऐसे ही है। अच्छा, अब देखिए cis trans isomerism, cis trans isomerism में मैंने आपको बताया था जिसमें सेम तो उनका स्ट्रक्चर फॉर्मूला होगा बट डिफर्ड क्या होगा उनकी पोजीशन।
Yes
अब आप लोगों ने ना इसको ये भी, इसका आप इसकी डेफिनेशन ऐसे भी कर सकते हैं कि सिस ट्रांस या ज्योमेट्रिकल isomerism वो होते हैं जिनमें सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो जबकि different position of atom in space या डिफरेंट अरेंजमेंट कर लें तो वो ज्यादा बेहतर है। Arrangement of atoms in space, clear? ठीक है, इसको हम कहते हैं सिस ट्रांस isomerism या ज्योमेट्रिकल isomerism, क्लियर?
yes
अब ना इसमें से क्वेश्चन आता है बहुत important, two carbon atom join with a single bond are capable for the free rotation about it. जो सिंगल बॉन्ड वाले होते हैं उनमें क्या होती है, फ्री रोटेशन होती है, जबकि however when two carbon atoms join with a double bond they can not rotate freely. ठीक है, वो रोटेट नहीं कर पाते।
यस
इसके नतीजे में relative position of the various group attached to the carbon atom get fixed and give rise to the cis and trans. इसी वजह से सिस एंड ट्रांस isomerism होती है। ये क्वेश्चन आता है आपसे, किसी बच्चे को इसका आंसर पता है? किसी बच्चे को पता है?
क्वेश्चन
क्वेश्चन ये है बेटा, क्वेश्चन ये है कि अल्केन्स में फ्री रोटेशन होती है जबकि अल्कीन्स में फ्री रोटेशन नहीं होती, क्या वजह है?
मैम क्वेश्चन दोबारा करें।
पाई बॉन्ड की वजह से कि अल्कीन में पाई बॉन्ड मौजूद होता है।
यस मैम, केन होते हैं ना उनमें मतलब सिंगल सिंगल बॉन्ड होता है ना सिग्मा बॉन्ड, तो वो रोटेट कर सकते हैं, लेकिन हाँ जी, और जो अल्कीन है ना उसमें अ, मतलब पाई बॉन्ड होता है जिसकी वजह से रोटेशन में मतलब वो मसला आता है, क्योंकि उसमें साइड टू साइड ओवरलैपिंग होती है, इस वजह से वो रोटेशन नहीं हो सकती।
साइड टू साइड ओवरलैपिंग होती है।
लेकिन अल्केन क्योंकि सिग्मा बॉन्ड है, हेड टू हेड ओवरलैपिंग है, तो उसमें रोटेशन होती है।
हम्म, अच्छा, मिसबा रफीक कौन है
मैम मैं बताऊं?
बताएं।
Making the carbon chain less flexible and floppy. तो मैम इसी वजह से होता है ना कि फ्लेक्सिबल होती हैं जो चेन होती है कार्बन की।
हम्म, फ्लेक्सिबल किस वजह से हुई?
मैम एक सेकेंड एक सेकेंड।
देख के बता रही हैं, बुक्स खोली हुई हैं बच्चों।
मैम बुक में ये वाला क्वेश्चन है ही नहीं।
एक्सरसाइज में तो है, पास पेपर में तो अक्सर आता है। अच्छा अच्छा, ये कौन पूछ रही थी?
नहीं है मैम।
ये भी मुझसे पूछ रही थी, ये मिसबा हैंड रेज कर रही थी, किधर गई मिसबा रफीक?
अच्छा जी, आप क्या, आपकी कोशिश बहुत अच्छी थी, आप लोगों ने जवाब तक पहुंचने की बहुत कोशिश की है और कम सम हाउ काफी हद तक ये ठीक भी है। अभी एट the end मैं आपको बताती हूँ इसके रीजन भी, ठीक है। अच्छा अभी देखें आप लोग, अभी पहले इसका मैकेनिज्म समझे। सिस ट्रांस हुई किसकी वजह से? फ्री रोटेशन की वजह से। किसकी वजह से हुई? फ्री रोटेशन की वजह से। जब दो स्ट्रक्चर्स रोटेट कर सकते हैं ना, तो सब, अगर बेटा सिंपल सी बात है, इसमें कोई पहाड़ नहीं है कि अगर देखें डबल बॉन्ड के गिर्द अगर सेम साइड पे, सेम साइड पे सेम एटम्स आ जाते हैं, सेम टाइप ऑफ एटम अगर on the same side, then it is called cis, ठीक है। और अगर सेम साइड पे डिफरेंट आ जाएं या सेम जो ग्रुप्स हैं वो डिफरेंट पोजीशन पे आ जाएं, let's suppose यहाँ पे मिथाइल है तो यहाँ पे मिथाइल आ जाए और यहाँ ब्रोमीन है तो यहाँ ब्रोमीन आ जाए, ठीक है, that is called trans, ठीक है। ट्रांस ऑपोजिट सिट, सिस का मतलब क्या होता है? सेम साइड। इसको हम कहते हैं सिस isomerism. अब मिसाल के तौर पे हमारे पास है टू ब्यूटीन। अब इधर देखें, अब बच्चे कहते हैं मिस चीज का फॉर्मूला तो बन ही नहीं रहा। इधर देखेंगे ये है स्ट्रेट चेन, ये वाली ऐसे लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करनी होती है ना हमने, one two three four. Double bond किस पोजीशन पे है? कार्बन नंबर टू पे,
टू.
टू पे।
ठीक है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं? टू ब्यूटीन, ठीक है।
Okay ma'am.
इसी तरीके से ये, अब देखिए बेटा, अगर इसने जब ये रोटेट हुए, ये दो डबल बॉन्ड थे, ठीक है, ये पाई, पाई इलेक्ट्रॉन क्योंकि वीकर है इस वजह से ये रोटेट कर जाता है, ठीक है, मैंने आंसर भी बता दिया एक किस्म का। अब इससे क्या हुआ कि एक दफा तो ये आ गया सेम साइड पे, इस फॉर्म में ये क्या हुआ सिस, और जब आए ये ऑपोजिट साइड पे फिर इस फॉर्म में क्या होगा ट्रांस, ठीक है, इस फॉर्म में क्या होगा ट्रांस। अब इधर देखें आपके पास है let's suppose next है टू पेंटीन। अब इसमें भी स्ट्रक्चर इसी तरीके से है कि two pentene and one bromo two chloropentene, one bromo two chloro pentene. Two pentene का स्ट्रक्चर देखते हैं सबसे पहले, one two three four five, ऐसे ही है। अब इधर से कार्बन आपने चेंज शुरू करनी है, one two three four and five. अब इधर देखें बेटा, इसको टू हमने कहा है, इसको इस तरफ से स्टार्टिंग कर रहे हैं, इस तरफ से कर रहे हैं, क्योंकि जिस टर्मिनल कार्बन आइटम से न, के नज, जिससे नजदीक होगा फंक्शनल ग्रुप उससे शुरू करते हैं हम, जो नंबरिंग है, पता है ना इस चीज का। तो ये क्या हुई बेटा, टू Pentene, to pentene.
Yes.
ये अगर देखिए दोनों अल्काइल ग्रुप सेम, सेम साइड पे आ गए और हाइड्रोजन एटम दोनों अदर साइड में है, तो ये क्या होगा सिस। आप देखें दोनों अल्काइल ग्रुप ऑपोजिट पे आ गए हैं, जबकि हाइड्रोजन एटम भी ऑपोजिट पे आ गए हैं, फिर ये क्या होगा उसका ट्रांस स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। अब ये मिसाल के तौर पे हमारे पास ये one bromo two chloro propene, One bromo two chloro propene. तो देखें वन टू एंड थ्री, ये हो गई आपकी स्ट्रेट चेन, ठीक है, ये होगी आपकी पेरेंट चेन सिलेक्ट। तो carbon number one two three, one पे क्या अटैच है, ब्रोमीन, तो ये क्या हो गया one bromo two chloro, chlorine किस पे हुआ, कार्बन एटम टू पे। जब ये टू पे हुआ सिलेक्ट तो इससे क्या हुआ बेटा, इससे क्या हुआ कि आपका जो क्या बन गया structure, one bromo two chloro propene. अगर तो देखिए हेलोजिन ग्रुप दोनों सेम साइड पे हैं हेलोजिन, तो ये क्या होगा सिस, और अगर हेलोजिन आ गए हैं डिफरेंट साइड पे और अल्काइल्स आ गए हैं डिफरेंट पे, तो ये क्या होगा बेटा, ट्रांस स्ट्रक्चर।
Trans.
क्लियर है? अब यहाँ से ना आपको एक क्वेश्चन आता है, एक तो ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता है, और जो एक इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिया है ना कि फ्री रोटेशन का।
Yes ma'am.
किंजा जी बेटा कुछ पूछना चाह रही हैं? किंजा कुछ पूछना चाह रही हैं?
मैम हम सिस isomerism को ट्रांस isomerism में चेंज कर सकते हैं?
जी सॉरी बेटा,
मैं, अ, मैं कह रही हूँ कि सिस isomerism जो है उनको हम ट्रांस में चेंज कर सकते हैं?
सिस आइसोमर, जी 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 बिल्कुल, देखे ना मैंने बताया आपको कि अगर रोटेशन हुई और वो डिफरेंट साइड पे चले गए तो वो ट्रांस ही बन जाएगा, ठीक है।
यस मैम।
अब देखिए यहाँ पे हमारा आंसर आता है, क्लियर है बेटा किंजा?
यस मैम, क्लियर है।
अच्छा, in the cis form similar groups lie on the same side, जो मैंने आपको डेफिनेशन पहले बताई। अब देखिए the rotation of the two carbon atom joined by the double bond could happen only if pi bond break. ये है, ये है इसका आंसर जो मैंने आपको पहले बताया है। क्वेश्चन जो आता है आपका ये है वो उसका आंसर, ठीक है। अगर पाई बॉन्ड ब्रेक करता है वीक, क्योंकि मैंने बोला था पाई बॉन्ड क्या है, वीक है, अगर पाई बॉन्ड ब्रेक करता है तो बेटा वो क्या हो जाएगा, रोटेट कर जाएगा।
Energy.
समझ आई इस चीज की अब?
Yes ma'am.
गुड, क्लियर है। आज हुआ भाई हमारा चैप्टर। लाइबा शाहिद जी बेटा।
मैम अ, जो ज्योमेट्रिक isomerism है ये सिर्फ अल्कीन में एप्लीकेबल है?
जी जी, ये सिर्फ अल्कीन में है, क्योंकि हमने पढ़ा कि इसमें अल्केन्स में तो ये हो ही नहीं सकता, और अल्काइंस में क्यों नहीं हो सकता भला, क्योंकि उसमें हिंड्रेंस आ जाती है दो पाई बॉन्ड की वजह से ना, इसलिए नहीं हो सकता। ओके, अच्छा जी, अब हमारे पास आती है इसकी एक्सरसाइज।
ओके।
आप लोगों ने ना मुझे, मैं आप लोगों को टास्क देती हूँ जल्दी से, तीन मिनट की हमारी मीटिंग रह गई है। अच्छा, बायो की क्लास भी है आज थोड़ी सी आपकी, तो इसलिए आप लोगों ने जाना नहीं है कहीं भी। अच्छा कितने, अ, एक सेकेंड बस, उफ, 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 एक सेकेंड।